Most important, very very important type, ठीक है जी। और ये इंपॉर्टेंट भी है मेरे प्यारे भैया। बेटा सवाल में आपको प्रिंसिपल दिया होगा, दो साल के compound interest और दो साल के simple Interest का आपको डिफरेंस दिया होगा, दो साल के सीआई दो साल के एसआई का डिफरेंस दिया होगा, और आपसे पूछेगा रेट परसेंट कितना है, आपसे पूछेगा ब्याज की दर कितनी है, ये आपसे पूछा जाएगा। जी बच्चों जवाब दो, क्या आप सवाल को समझे? तो इस सवाल में आपको प्रिंसिपल यानी कि मूलधन दिया होगा, दो साल के सीआई दो साल के एसआई का डिफरेंस दिया होगा, और आपसे पूछा जाएगा रेट परसेंट ब्याज की दर क्या होगी, रेट परसेंट। जी स्टूडेंट जवाब दीजिएगा, समझ में आया जी मेरे प्यारे भाई? नाउ केयरफुली लिसन करेंगे प्यारे भाई, केयरफुली। जिसमें ब्याज की दर कितनी होती है, आर परसेंट पर एनम। ब्याज की दर कितनी होती है, आर परसेंट पर एनम, ये आपको निकालना है। हम कहानी कर रहे हैं दो साल की, ये मेरे दोस्तों फर्स्ट ईयर है और ये मेरे दोस्तों सेकंड ईयर है। फर्स्ट ईयर में compound interest और simple Interest बराबर बराबर होता है। तो बच्चों हमने प्रिंसिपल को क्या माना है, पी, हमने प्रिंसिपल को पी माना है। तो पहले साल कितना ब्याज मिलेगा, पहले साल प्रिंसिपल का आर परसेंट आपको ब्याज मिलेगा, प्रिंसिपल का आर परसेंट। आप बोलोगे हाँ जी सर, भाई ब्याज की दर जो भी है पहले साल आपको प्रिंसिपल का आर परसेंट ब्याज मिलेगा। simple Interest पहले साल compound interest और simple Interest बराबर है। सेकेंड ईयर में कितना ब्याज मिलेगा बच्चों, सेकेंड ईयर में आपको ब्याज मिलेगा प्रिंसिपल का आर परसेंट। सेकेंड ईयर में कितना ब्याज मिलेगा, प्रिंसिपल का आर परसेंट. तो मिलना ही मिलना है प्रिंसिपल का आर परसेंट. आप बोलोगे हाँ सर प्रिंसिपल का आर परसेंट तो मिलना ही मिलना है। लेकिन बच्चों सेकेंड ईयर में देखो compound interest में ब्याज पर भी ब्याज मिलता है। जब आप सेकेंड ईयर में जाओगे तो फर्स्ट ईयर में जो ब्याज कमाया है, फर्स्ट ईयर में जो आपने ब्याज कमाया है, फर्स्ट ईयर में जो आपने ब्याज कमाया है, इस ब्याज पर भी ब्याज लोगे, इस ब्याज पर भी ब्याज लोगे। आप बोलोगे हाँ जी सर यही तो लॉजिक है, यानी कि प्रिंसिपल का आर परसेंट फर्स्ट ईयर का ब्याज था, इस पर भी आप ब्याज लोगे आर परसेंट के हिसाब से। तो बच्चों क्या हो जाएगा ये, तो कहोगे सर ये प्रिंसिपल के आर परसेंटेज का स्क्वायर हो जाएगा, सर ये स्क्वायर हो जाएगा, ये आर परसेंटेज का स्क्वायर हो जाएगा। बात समझे? यानी कि बच्चा पार्टी मैं ये कह सकता हूं कि ये तो है टोटल दो साल का compound interest, ये दो साल का simple Interest, यानी कि ये जो पैसा आपको एक्स्ट्रा मिला है, ये जो आपको एक्स्ट्रा पैसा मिला है, जो ब्याज पर ब्याज मिला है, यही दो साल के सीआई और दो साल के एसआई का डिफरेंस है और इसको हम डी से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं? डी से डिनोट करते हैं बच्चों। यानी कि दो साल के सीआईएसआई का डिफरेंस जो है वो क्या है? वो प्रिंसिपल गुणा आर परसेंटेज का होल स्क्वायर है। यही आप बोलोगे हाँ जी सर। अगर मैं यहां से आर परसेंटेज निकालने की कोशिश करूं तो प्रिंसिपल बटे में आ जाएगा डी बटे पी, ये आर परसेंटेज का स्क्वायर है, अंडर रूट लेंगे तो अंडर रूट डी बटे पी। दिस इज द प्यारा प्यारा कंसेप्ट कि अगर आपको दो साल के सीआई और दो साल के एसआई का डिफरेंस दिया हुआ है और आपसे ब्याज की दर पूछी है तो कंसेप्ट है रेट परसेंटेज बराबर अंडर रूट ऑफ डी बटे पी, रेट परसेंटेज बराबर अंडर रूट ऑफ डी बटे पी, रेट प्रतिशत बराबर अंडर रूट ऑफ डी बटे पी। कहां से आया, क्यों आया, कैसे आया, कब आया, हमने आपको समझा दिया है। ठीक है जी, बोलो। मुझे लगता है कि ये बात आपको अच्छी तरीके से समझ में आई और इसमें एक धेले की आपको परेशानी नहीं है। ठीक है, जिसको नहीं समझ में एक बार रिपीट करके इसको देखेगा। अब हम इसी पे बेस सवाल करेंगे। देखो कैसे मैं आपको मीठे मीठे सवाल करवाता हूं, ये बताइएगा। चालीस हजार रुपए के धन का दो साल के simple Interest और compound interest का डिफरेंस चार सौ चौरासी है, ब्याज की दर बताओ। है भाई, इस टाइप के मैं आपको काफी सवाल कराऊंगा। प्रिंसिपल चालीस हजार रुपए है, ठीक है बच्चों, दो साल के सीआई, दो साल के सीआई और दो साल के एसआई का डिफरेंस चार सौ चौरासी है, ब्याज की दर रेट आपसे पूछा है। अगर आपको दो साल के compound interest, दो साल के simple Interest का डिफरेंस दिया तो रेट आएगा अंडर रूट डी बटे पी, अंडर रूट डी बटे पी, डिफरेंस है चार सौ चौरासी, प्रिंसिपल है मेरे दोस्तों यहां से चालीस हजार। आप बोलो कि हाँ जी सर बिल्कुल सही। अब चार से चार सौ चौरासी एक सौ इक्कीस बार जाएगा, एक सौ इक्कीस का अंडर रूट ग्यारह, दस हजार का अंडर रूट सौ, ये आ गया मेरे दोस्तों ग्यारह बटे सौ। ये फ्रैक्शन में आया, परसेंटेज में इलेवन परसेंट। भाई इलेवन परसेंट ही तो होता है ग्यारह बटे सौ, इलेवन परसेंट ही तो होता है ग्यारह बटे सौ। समझ में आया? ठीक है, फोर्टी सिक्स नंबर मैंने छोड़ा, इसको आप खुद से ट्राई करिएगा। चार छह चार एक का लगना है, मैं करवाऊं इसे? अरे कर लोगे तुम, भरोसा है मुझे तुम पे। आगे चलेंगे। सवाल है दोस्तों आपके सामने यहां पर अड़तालीस, जल्दी से करो, ज्यादा मुश्किल नहीं है, बताइएगा।
पच्चीस हजार दो सौ रुपए के धन का दो साल के simple Interest और compound interest का डिफरेंस सात सौ है। दो साल के सीआई और दो साल के एसआई का डिफरेंस है सात सौ रुपए। आपसे पूछा ब्याज की दर, rate of interest, rate of interest आपसे पूछा है। पर क्या तरीका मैंने आपको सिखाया, बेस्ट तरीका मैंने आपको बताया, अंडर रूट डी बटे पी, अंडर रूट डी बटे पी भैया कितना है, डिफरेंस है सात सौ। प्रिंसिपल कितना है, पच्चीस हजार दो सौ रुपए के धन पर, प्रिंसिपल है पच्चीस हजार दो सौ, तो कितना आएगा, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, सात से मेरे प्यारे बच्चे कितनी बार जाएगा, सात तिया इक्कीस, सात छिंग बयालीस, एक बटे छत्तीस का अंडर रूट आ गया एक बटे छह, तो ब्याज की दर है एक बटे छह, फ्रैक्शन में परसेंटेज में सोलह सही दो बटा तीन परसेंट, सोलह सही दो बटा तीन परसेंट ब्याज की दर है। इससे बेहतरीन तरीका ना दुनिया में था, ना है, ना होगा। आगे चलते हैं, सवाल नंबर है आपके सामने बताएगा, ये बनाओ जी, क्या आंसर है। अमित ने साधारण ब्याज पर पच्चीस हजार रुपए उधार लिए। ओके, अमित ने पच्चीस हजार रुपए लिए साधारण ब्याज पर, भोला ने चक्रवृद्धि ब्याज पर समान राशि उधार ली। तो अमित ने भी पच्चीस हजार रुपए उधार लिए, भोला ने भी पच्चीस हजार रुपए उधार लिए। अमित ने उधार लिए हैं साधारण ब्याज पर, भोला ने उधार लिए चक्रवृद्धि ब्याज पर। दो साल के अंत में भोला को अमित की तुलना में एक सौ साठ रुपए अधिक ब्याज देना पड़ा, देना ही पड़ेगा। भोला को एक सौ साठ रुपए ज्यादा ब्याज देना पड़ा, क्यों? कि भोला ने दो साल के लिए compound interest पर उधार लिया है, जबकि अमित ने simple Interest पर उधार लिया है। तो दो साल की सीआईएसआई का डिफरेंस एक सौ साठ है। ब्याज की दर करो मेरे प्यारे, ब्याज की दर होगा rate percent under root D बटे पी। प्रिंसिपल कितना है पच्चीस हजार, डिफरेंस कितना है वन सिक्सटी, एक जीरो से एक जीरो चला गया। अब सोलह का अंडर रूट चार, पच्चीस सौ का अंडर रूट पचासी ब्याज की दर आ गई। एक बटे पचास दो परसेंट, चार बटे पचास आठ परसेंट। तो ब्याज की जो दर है प्रतिवर्ष वो आठ परसेंट है। ये इसका आंसर है। हर एक बालक इस बात को समझ पा रहा है। आगे चलेंगे, अगला टाइप आपके सामने आएगा। ये थोड़ा सा मुश्किल है, इसमें आपको दिमाग भी लगाना पड़ सकता है, पर मैं आपके लिए मुश्किल छोड़ूँगा नहीं। बच्चों ये है प्रिंसिपल, ध्यान सुनेगा। अगला टाइप है नेक्स्ट टाइप। क्या बच्चों आपको सवाल में प्रिंसिपल दिया होगा, आपको सवाल में प्रिंसिपल दिया होगा, आपको तीन साल के compound interest और तीन साल के simple Interest का डिफरेंस दिया होगा। बच्चों आपको प्रिंसिपल दिया होगा, तीन साल के सीआई और तीन साल के एसआई का, दो साल का नहीं। अभी तक जो मैंने आपको टाइप करवाया बच्चों, ये दो ही टाइप के सवाल पेपर में आते हैं। ये रहा, दो साल की सीआईएसआई का डिफरेंस दिया होगा तो ये इजी था, इजी।
ठीक है, प्रिंसिपल दिया है, दो साल के सीआईएसआई का डिफरेंस दिया है, रेट आपसे पूछा है। यहां आपको प्रिंसिपल दिया है, तीन साल के सीआईएसआई का डिफरेंस दिया है, और प्यारे बच्चों आपसे रेट पूछा है, रेट, रेट परसेंट आपसे पूछा है, रेट प्रतिशत क्या होगा। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। अब मेरे प्यारे स्टूडेंट इस बात को जरा गौर से समझने की कोशिश करिएगा। अगर मैं तीन साल का ट्री बनाऊंगा तो बहुत ही लेंदी हो जाएगा। अगर मैं तीन साल का ट्री बनाऊंगा तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, ठीक है ना, काफी बड़ा बड़ा डाटा होगा। तो बच्चों में एक काम करते हैं, माना माना रेट परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू जो है वो एक बटे एक्स है। माना कि रेट की जो फ्रैक्शन वैल्यू वो एक बटे एक्स है। मेरे प्यारे भाई ध्यान से सुनो, जैसे सपोज ब्याज की दर 20% है, 20% की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है एक बटे पांच। से ब्याज की दर मेरे दोस्तों सोलह पॉइंट छह छह परसेंट है, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है एक बटे छह। अगर मैं इस, इसको पता लगा लूं, इसको पांच, इस छह, इस न्यूमेरिकल वैल्यू को पता लगा लूं तो रेट आ जाएगा। अगर मैं इस x का मान पता लगा लूंगा, इस x का, तो रेट आ जाएगा मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे हाँ जी सर रेट आ जाएगा, अगर मैं इस x का पता लगा लूं तो रेट आ जाएगा। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ सर। क्योंकि हमको कहानी लेनी है तीन साल की, हमको कहानी तीन साल की लेनी है बच्चों, इसलिए मैं क्या करता हूं, प्रिंसिपल को रेट परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू वन बाई एक्स है, तो मैंने प्रिंसिपल को मान लिया बेटा एक्स की पावर तीन। हमने प्रिंसिपल को मेरे प्यारे भाई एक्स की पावर तीन यूनिट मान लिया कि माना जो आपका प्रिंसिपल है एक्स क्यूब यूनिट है। भाई ये प्रिंसिपल की एग्जैक्ट वैल्यू थोड़ा ना है, तो रेशियो है। भाई प्रिंसिपल क्योंकि एग्जैक्ट वैल्यू नहीं, रेशियो, इसलिए यूनिट शब्द में लिख रहा हूं कि भाई हमें कहानी तीन साल की लेनी है तो प्रिंसिपल जो है बटे एक्स आ रहा है ना, जो भी आपका डिनोमिनेटर होता है, कहानी दो साल की पावर दो कर दो, तीन साल के लिए पावर तीन कर दो। दो साल के लिए कोई दिक्कत नहीं थी, तीन साल में दिक्कत है थोड़ी सी। बच्चों हमने आपको तीन साल के लिए गोल्डन रेशियो क्या पढ़ाया है? हमने आपको तीन साल के लिए गोल्डन रेशियो पढ़ाया है थ्री थ्री वन। आप ट्री बना के भी कर सकते हैं और बिना ट्री बनाए गोल्डन रेशियो से भी कर सकते हैं। जो बाद की दो कैलकुलेशन है, यहीं से तीन साल के सीआई और तीन साल के एसआई का डिफरेंस पैदा होगा यहीं से। प्रिंसिपल कितना है, मायना मैंने प्रिंसिपल को एक्स क्यूब यूनिट मान लिया, तो एक्स क्यूब का मेरे दोस्तों आपको क्या करना है, एक बटे एक्स, एक बटे एक्स करते जाना है। एक्स क्यूब का one by x, x square, फिर इसका एक बटे एक्स करेंगे एक्स, फिर इसका भी एक बटे एक्स करेंगे वन। जो भी आपका प्रिंसिपल है एक्स क्यूब, इसका एक बटे एक्स, ब्याज की दर एक बटे एक्स है ना, एक्स स्क्वायर, फिर इसका एक बटे एक्स करेंगे एक्स, फिर इसका एक बटे एक्स करेंगे वन, वन बाई एक्स से मल्टीप्लाई करते जाना है। तो बताओ तीन साल की सीआई और एसआई का डिफरेंस कितना बनेगा जी, थ्री एक्स और वन एकम वन, यानी कि मेरे दोस्त ये बनेगा three x plus one unit.
ये तीन साल के सीआई और तीन साल के एसआई का डिफरेंस बनेगा three x plus one unit. आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो मेरे प्यारे बच्चों, पहली बात तो ये जो दोनों वैल्यूज आई हैं रेशियो में आई हैं। किसमें आई हैं स्टूडेंट? ये रेशियो में आई हैं, रेशियो में। भाई मैंने कैलकुलेट किया तीन साल के सीआई और तीन साल के एसआई का जो डिफरेंस है, तीन साल के चक्रवृद्धि ब्याज और तीन साल के साधारण ब्याज का जो डिफरेंस है वो three x plus one unit है। Three x plus one unit. आप बोलोगे हाँ जी सर, आपको ये यूनिट भी गायब करना है। मुझे पता है मेरे दोस्तों कि आपका प्रिंसिपल क्या है। आपका जो प्रिंसिपल है बच्चों वो एक्स क्यूब यूनिट है। प्रिंसिपल क्या है स्टूडेंट? प्रिंसिपल को मैंने एक्स क्यूब यूनिट माना है। आप बोलोगे हाँ सर एक्स क्यूब यूनिट। अगर स्टूडेंट मैं इन दोनों को डिवाइड कर दूं, अगर मैं इन दोनों रेशियो को डिवाइड कर दूं, तो आप अच्छी तरीके जानते कि यहां पे यूनिट से ये यूनिट कैंसिल आउट हो जाएगा, पर रेशियो का जो भी मल्टीप्लायर रहा होगा वो कट जाएगा। तो यानी कि बचा क्या? तो मेरे दोस्तों बचा ये तीन साल के सीआईएसआई के डिफरेंस का प्रिंसिपल के साथ जो रेशियो होगा वो होगा three x plus one upon x cube. Three x plus one upon x cube. आप बोलोगे हाँ जी सर, मैं आपकी बात को अच्छी तरीके से समझ रहा हूं और मुझे बात अच्छी तरीके से क्लियर हो रही है। अभी इसमें बहुत सारे बच्चों को डाउट आया होगा, है ना, उनका दिमाग फट रहा होगा, लेकिन जब मैं आपको सवाल करवाऊंगा तो आप उड़ उड़ के करोगे। फिर से एक बार एक्सप्लेन करते हैं। सवाल ये रहेगा कि आपको इस सवाल में प्रिंसिपल दिया होगा, तीन साल के सीआईएसआई का डिफरेंस दिया होगा और आपसे ब्याज की दर पूछी जाएगी। क्योंकि तीन साल का ट्री मैं बनाऊंगा तो एग्जैक्ट वैल्यू पे बड़ा मुश्किल रहेगा, इसलिए मैंने रेट को पहले फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लिया कि माना रेट परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू एक बटा एक्स है। मेरा फोकस रहेगा एक्स पे, एक्स का मान पता लग गया तो सवाल सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि कहानी तीन साल की है बच्चों, तो हमने प्रिंसिपल को एक्स क्यूब यूनिट मान लिया। तीन साल का गोल्डन रेशियो थ्री थ्री वन होता है, यहां से तीन साल के सीए और तीन साल के एसआई का डिफरेंस आएगा। तो एक्स क्यूब का one by x x square, इसका वन बाई एक्स एक्स, फिर इसका वन बाई एक्स वन, तो यहां से थ्री एक्स और वन एकम वन, ये आपके तीन साल के सीएसआई का डिफरेंस आया three x plus one unit, जबकि प्रिंसिपल हमने माना है एक्स क्यूब यूनिट। इन दोनों को भाग दूंगा तो मेरी तरफ से कंसेप्ट बन गया, एक फॉर्मूला बन गया मेरे प्यारे भाई, कि अगर कभी भी किसी सवाल में तीन साल की सीआईएसआई का डिफरेंस और प्रिंसिपल दिया हुआ है तो आप उन दोनों का रेशियो लोगे, ये ratio three x plus one upon x cube होगा और आप कंपेयर करके एक्स का मान निकालोगे। एक्स का मान कैसे निकालोगे बच्चों? कंपेयर करके, तुलना करके।
आप लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड का कंपेयर करके x का मान निकालोगे, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, हम आपकी बात को समझे हैं। अब x का मान आ जाएगा तो सवाल भी सॉल्व हो जाएगा। कंपेयर करके मान निकालना है। चलो बच्चों अब हम इसी पर बेस सवाल करेंगे। सवाल है जी आपके सामने यहां पर तीन क्वेश्चन मैंने इस पे डाले हैं, 50, 51 और 52। ठीक है जी, करेगा बनाओ। सवाल में यदि तीन साल में तीन साल में चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर 277.5 रुपए है, तीन साल में 277.5 है, प्रिंसिपल 12,960 रुपए है। आपसे पूछा ब्याज की दर ज्ञात करें। ऑप्शंस आपके सामने हैं। बहुत प्यारा सवाल है। अभी अभी हमने आपको कंसेप्ट समझाया कि भाई तीन साल के compound interest और तीन साल का simple Interest का डिफरेंस का अगर मैं रेशियो लेता हूं प्रिंसिपल के साथ, तीन साल की सीएसआई के डिफरेंस का अगर मैं प्रिंसिपल के साथ रेशियो लूंगा तो ratio three x plus one upon x cube आएगा। अगर मुझे x की वैल्यू पता चल गई तो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होगा, ब्याज की जो दर होगी वो एक बटे एक्स होगी। x का मान अगर मुझे पता चल गया, ये कंसेप्ट है, तो ब्याज की दर उल्टा एक बटे एक्स होगी। तो ये कंसेप्ट है, मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। अब यहां पे वैल्यू रखना शुरू करते हैं। Three x plus one upon x cube बराबर, भाई तीन साल के एस सी एस आई का डिफरेंस, ये बहुत रेयरली चांस है कि पेपर में आएगा। हाँ बैंकिंग में नॉर्मली है कि आता रहेगा, ठीक है भाई, मेंस के पेपर में क्वेश्चन आएगा। प्रिंसिपल है बारह हजार नौ सौ साठ रुपए, प्रिंसिपल बारह हजार नौ सौ साठ रुपए है जी। बताइएगा तीन साल की सीएसआई के डिफरेंस का प्रिंसिपल के साथ, तीन साल के सीएसआई का डिफरेंस दो सौ सत्तर पॉइंट पांच है, प्रिंसिपल बारह हजार नौ सौ साठ है, रेशियो लेंगे बच्चों, दशमलव हटाएंगे तो नीचे एक जीरो आ जाएगी। अब पच्चीस आ जाएगा, पच्चीस एकम पच्चीस, दो पच्चीस एकम पच्चीस और ये पच्चीस एकम पच्चीस और ये पच्चीस चौका सौ, सौ। फिर मेरे प्यारे बच्चों जाएगा एक सौ ग्यारह तीन से, ये तीन से चला जाएगा सैंतीस बार और तीन से चला जाएगा तीन चौक बारह, चार सौ बत्तीस, तो चार सौ बत्तीस चौका हो गया जी सत्रह सौ अट्ठाईस।
ऊपर हो गया जी सैंतीस, सैंतीस बटे सत्रह सौ अट्ठाईस। तो मैं मैंने काटा कूटी कर ली, दशमलव हटा के जीरो बढ़ा लिया, फिर मैंने 25 से काट लिया, फिर ये 3 से भी कट गया, तो सैंतीस बटे नीचे 432 चौका आ गया 1728। बस मेरा सवाल देखते ही सॉल्व हो गया। मैं मुझे तो कंपेयर करके x का मान निकालना है। क्या आपको x की वैल्यू दिखाई नहीं देगी बच्चों? ये हमेशा इसी फॉर्म का बनेगा, बनना ही बनना है। अगर रेट आपका रियल है, इरेशनल नंबर नहीं, तो बनना ही बनना है। कि बच्चों 1728 किसका क्यूब होता है? नीचे मुझे 12 का क्यूब दिखाई दे रहा है, 12 का क्यूब, और तो आगे कटेगा नहीं। ऊपर थ्री एक्स प्लस वन, भाई x की जगह नीचे तो 12 दिख गया, क्या ऊपर बारह तीन छत्तीस एक सैंतीस है? हाँ जी है। भाई सैंतीस को लिख सकते हैं थ्री इंटू बारह प्लस वन। आप बोलोगे हाँ जी सर बहुत बढ़िया, ये तो एकदम साफ साफ दिखाई दे रहा है। तो लेफ्ट साइड और राइट साइड का जब कंपेयर किया तो कंपैरिजन करने पर x का मान 12 आया है, 12। यानी कि मेरे प्यारे बच्चों x की जो वैल्यू यहां से स्टूडेंट्स कितनी आ गई, 12 आ गई। और भैया जी अगर x का मान 12 आ गया तो जो हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट है, जो ब्याज की दर है, वो आ गया जी एक बटे बारह, और एक बटे बारह होता है eight is to one by three percent per annum. ये ब्याज की दर है जिसे हर बालक इजीली समझ पाएगा। ऑप्शन नंबर बी खत्म। अगला सवाल, सवाल स्टूडेंट आपके सामने यहां पे बनेगा जी 51। ये करो, बनाइए। 12% नहीं आया बेटा, एक्स का मान तुलना करके कंपेयर किया, गधों की गधों में, घोड़ों के घोड़ों में। देखो एक्स की जगह 12 लिखा है तो ब्याज की दर एक बटे बारह होगी, eight, eight point three three percent per annum. Compare किया है, ये कंसेप्ट जो भी एक्स का मान आएगा रेट परसेंट उसका उल्टा होगा एक बटा एक्स। ये प्रॉपर कंसेप्ट है, दोबारा से रिपीट करके देखेगा इसे जी, ये बनाएगा, करो। ब्याज की किस वार्षिक दर पर 79872 रुपए की राशि पर 3 साल में सीआई और एसआई का डिफरेंस उनतालीस सौ रुपए होगा। बोला है ब्याज की किस दर पर 79872 के प्रिंसिपल पर 3 साल की सीआई एसआई का डिफरेंस उनतालीस सौ रुपए होगा। तो भाई अभी अभी मैंने कंसेप्ट समझाया है कि भाई अगर आप 3 साल के सीआई एसआई को प्रिंसिपल से भाग देंगे तो रेशियो बनना चाहिए three x plus one upon x cube. अगर आपके, अगर आप 3 साल की compound interest और simple Interest के डिफरेंस को प्रिंसिपल से भाग देंगे तो रेशियो ये बनेगा three x plus one upon x cube. तीन साल की सीएसआई का डिफरेंस कितना है? उनतालीस सौ, थर्टी नाइन हंड्रेड। प्रिंसिपल कितना है मेरे प्यारे भाई? Seven nine eight seven two rupees, seven nine eight seven two. अब बताओ किससे जाएगा जी ये, है जी बोलो। देखो बारह से तो कटेगा ही कटेगा, हम्म, तेरह से तेरह चिंग अठहत्तर एकम तेरह एकम तेरह, तेरह चौका बावन, तेरह से काट लेते हैं बच्चों, तेरह तिया उनतालीस तीन सौ, तेरह से तेरह चिंग अठहत्तर, एक तेरह एकम तेरह, पांच तेरह चौका बावन और पांच तेरह चौका बावन। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर। देखो चार चार आठ एक नौ छह पंद्रह नंबर तीन से कट रहा है, ऊपर भी तीन से कट रहा है, ऊपर वाला नंबर भी चार से कट रहा है, नीचे भी चार से। तो अब मैं अगर कोई नंबर तीन से भी कट रहा है, चार से भी, तो बारह से कटेगा, बारह से काटेंगे, बारह दूनी चौबीस, छह बारह पंजे साठ। यहां पे मेरे दोस्तों बारह पंजे साठ, एकम बारह कम बारह और दो बारह दूनी चौबीस। यह सॉल्व करने पर पच्चीस बटे पांच सौ बारह। स्टूडेंट ये सॉल्व करने पर कितना आ गया, जब मैंने इसको काटा बारह से पच्चीस बटे पांच सौ बारह आ गया, तो आ गया मेरे दोस्तों पच्चीस बटे पांच सौ बारह। यस और नो आप समझे? आप बोलोगे हाँ सर समझा। तो आपने तीन साल की सीआईएसआई के डिफरेंस का प्रिंसिपल के साथ मेरे प्यारे भाई रेशियो लिया है। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर। अब बताओ मेरे प्यारे भाई, मुझे इसको इस फॉर्म में लिखना है, क्या दिखाई नहीं दे रहा? नीचे 512 किसका क्यूब है? आठ का क्यूब है, आठ का। आप बोलोगे हाँ जी सर। ये 25 है बेटा, ये थ्री एक्स प्लस वन, तो 25 को आप ऐसे नहीं लिख सकते, three into eight plus one, three into eight plus one लिख सकते हो कि नहीं? आप बोलोगे हाँ जी sir, three into eight plus one. नीचे एक्स की जगह आठ आ रहा है, क्या ऊपर आठ रखने पर सेटिस्फाई कर रहा है? हाँ जी कर रहा है, आठ तीन चौबीस एक पच्चीस। तो कंपेयर करेंगे, तुलना करेंगे तो पता चलेगा कंपेयर करने पर कि x की जो वैल्यू है मेरे दोस्तों वो आठ है, x का जो मान है मेरे दोस्तों यहां से वो आठ है। बोलिए, अगर x का मान आठ आ गया तो ब्याज की जो दर है, वो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो है वन बाई एक्स, यानी कि वन बाई आठ, और वन बाई आठ का मतलब साढ़े बारह परसेंट पर एनम ब्याज की दर है। सी ऑप्शन यही सवाल का आंसर है। बहुत ही जबरदस्त सवाल है। देखो सवाल एक ही लाइन में सॉल्व होगा, लेकिन इसको वही बच्चा कर पाएगा जो जिसने ये क्वेश्चन किया हो, मतलब इस कंसेप्ट जिसको पता हो डिटेल में।
ठीक है, ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो पेपर में जो आएगा वो 90% ही वाला सवाल आएगा, दो साल की सीएसआई का डिफरेंस का, ठीक है, यही वाला आएगा, इजी है ना। तीन साल की सीएसआई का रेयरली आता है, पर फिर भी हमको पता होना चाहिए।